कुलरस तहसील के तहट आने वाले ग्राम पंचात खराई से जोड़े लगभग आधा दर्जन ग्रामों में एकल बत्ती कनेक्शन की लाइन वक्हम बेचोरी हो गए अब ग्रामीन अधेरे में जीने को मजबूर हैं समस्या को लेकर मंगलवार को ग्रामीन कलेक्टरेट पर पह आया कि आज से तीन वर्षे पहले खराई से जोड़े ग्राम ठोरिया कुमहर रहा हुआ और अस्वा ठोर रामपुरा खजूरी आदिवासी बस्ती गुदिनिया गणेश भैडून इमलिया मानपुरा आदे ग्रामों में बीपेल हिद्रगाईयों के लिए बिजली उपलब कराया गया लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई हम अंदेवे में जीने को मजबूर हैं करप्या कर हमारे समस्या का निराकरन करवा दीजिए पिछले तीन सालों से लाइट हमारे है नहीं है बिल्कुल जो दस घंटे के लिए जो आती है पंपलाइन आती है हमारी वह पांच शे घंटे आती है उसका भी समय कोई फिक्स नहीं है तो यसे सुगोट और है कुम्रह हुआ है टौरी आए को दोनिया गणिस है रामपुरा ह सब्सक्राइब करें चार-पांच बस्ती आदवासियों की है मली आदवासी बस्ती रामपुरा आदवासी बस्ती है बिन में उनमें बिल्कुल लाइटी सुप्त ही नहीं हमारे हैं चौदह गाओं में पांच यार की बोटें कम से कम और जन संक्या तो आप लगा लोगा लोगी तो हम जी चाहते हैं कि हमारी पंप लाइन आ रही है सिंगल फैक्स निदान नहीं होता बत्ति का सिंगल फैस नेक्षिंगुन हो फोड़ी लगार है सिंगल प्रेक्स मिल जाया है उससे पनकेश चल जांगे और कोई हमारी मांग नहीं है आप लाइट नहीं है अमारे जब्सपा और मिरमोडी मच्छर सई परिसान भाइब पशलिए लायट यह तो हैं और 2-3 साल से आइए विपेओ यलगी लाइट तहीं ने जाण were तीन साल से लाइट नहीं आ रही लाइट वारे भी तार आतो तो बहुत चुरा ले गए लाइट वारी लाइट चांग हम तो लाइट मिलनों चाहिए बनने आहां नहीं अभी नहीं सुवाट और